दिल्ली में गहराते जल संकट के बीश आमादमी पार्टी के तमाम विधायक केंद्रिय जल मंत्री सियार पार्टी के घर पर पहुंचे उनसे मुलाकात करने के लिए आप देख सकते हैं कि जो तमाम विधायक हैं वो लोग यहां पर पहुंचे हैं राखी बिल्डान हैं दिली ने मिल पा रहा है आप तमाम विधायक लोग भी कठे होकर क्या सियर पार्टी से मिलना है क्या मुद्दे हैं क्या बाच देखें निश्ची तोर पर आपने अपने सवाल में ही मुद्दे को बता दिया है कि दिल्ली के अंदर जल संकट गहराया हुआ है और पाटिल साहब भी नए नए जो है जल सकती मंत्री बने हैं तो इनके समक्ष सर्फ हम दिल्ली की जनता की गुहार लेकर आये थे दिल्ली की जनता की समस्या का समाधान हो इस आशा से उम्मीद से आज हम इनके समक्ष आये थे कल हमने चिठी भी लिखी थी कि आप हमसे मुलाकात का हमें समय करना चाती हूं कि इतनी गंभीर तप्ती जो गर्मी है इसके अंदर जो है जनता दिल्ली की जिस प्रकार से त्राहिमाम त्राहिमाम की स्थिती में है दिल्ली की हमारी जो जल मंत्री है वो लगातार जो है समन्वे स्थापित कर रही है अधिकारी लगातार फिल्ड पर लगे ह एक एक विधायक एक पार्शत साती लगातार जो है जनता के बीच में समस्या के समाधान के लिए निकले हुए हैं लेकिन इन सब बातों के बाद भी सबसे जादा अगर किसी की कारे का असर पड़ेगा तो माने नहीं है जो मंत्री है जल शक्ति मंत्री पाटिल साहब उनके जो जनता पार्टि की ही सरकार है अपनी पार्टी की सरकार से अगर वो समनवे स्थापित करवा पाएंगे तो दिल्ली की जनता को रहत मिलने की बहुत theology म Hagg brutta उमीद हुए उसके उपर जो है प्रशाशनिक दबाव बना कर उसके उपर प्रशाशन के माध्यम से किस प्रकार सक्त से सक्त कारवाई की जाए वो माननिय पाटिल माध्यम से हो संभव पाएगी किस प्रकार से रेत माफिया जो दिल्ली के बॉर्डर के साथ यूपी का लगता हुआ गाव हैं वो किस प्रकार से यूमना के जल को रोक कर अवैद खनन कर रहा है उसके उपर भी यूपी की अपनी सरकार के साथ समन्वे स्थापित करकर कारवाई करने का काम भी पाटिल साहब के माध्यम से ही किया जाएगा कुल मिला कर कहने की बात सिर्फ इतनी है कि अगर पाटिल साहब चाहें तो चंद घंटों के अंदर ही दिल्ली की जो अपूरती जल की है दिल्ली के अंदर जो जल का संकट गहराया हुआ है ये इसका समाधान निकाला जा सकता है और हमें पूर दिल्ली की जनता की आवाज को यहां लेकर वो उस आवाज को सुनेंगे भी और उसका संग्यान भी लेकर बड़ा सवाल यह मेरा तारीक बदल रही है दिन बदल रहे हैं लेकिन हालात और तस्वीरें वैसी की वैसी हैं दिल्ली के कई इलाके ऐसे हैं जहां पर टैंकर के इं अंदर कुछ राजनेतिक धर पकड़ करकर बैठे हैं, राजनेतिक सोच को जिनोंने बढ़ावा दे दिया और मानफता को जिनोंने पीछे कर दिया, ये वकत राजनीती करने का नहीं है, ये वकत किसी को उचा दिखाने और नीचा दिखाने का नहीं है, ये वकत है मानफता के पानित जनता के लिए और इस इंसान है दिली देश की राजधानी की सम्मानित जनता है एस सम्मानित जनता को किसी भी प्रकार की कोई दिक्गत ना सरकार की राजय सरकार के मंत्रियों की दिल्ली सरकार के मंत्री विधायक और पार्शदों की प्रात्मिकता होनी चाहिए और दिल्ली सरकार की प्रात्मिकता है यह आप देली देख रहे हैं दिल्ली सरकार के मंत्री हो दिल्ली सरकार के विधायक हो दिल्ली सरकार के पार्शदो दिल्ली सरकार के अधिकारी हो, एक दम जैसे सुई की घड़ी की सूईयां हर एक मिनट अपना समय दिखाती और दौडती रहती है, ऐसे ही घड़ी की सूईयों की तरह पूरा का पूरा का पूरा पूरा प्रशाशन दिल्ली की जनता की सेवा के लिए लगा हुआ है. जाये तोर पर आमादमी पार्टी से राखी बिल्डान यहां पर पहुंचे हैं तमाम जो विधायक हैं वो लोग यहां पर पहुंचे हैं सीयार पार्टील के घर पर बाकाइदा फोर्स लगा दी गई है फिर सीयार पार्टील किनी वजहों से मिल नहीं पाए हैं विधायकों से लेकिन विधायकों ने आकर के यहाँ पर अपनी बात रखी है किस तरीके से दिल्ली की जनता पानी के लिए तरहीमाम करिये ये एक भयानक तस्वीर है कैमरमन नदिम के साथ पुनी शर्मा टीवने भावत वश दिल्ली